हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आयम राजस कुमार और आज में आपको बताने जा रहा हूं कि रेलवे ने फिर से आर्पियफ के लिए 8,619 पदों के लिए भरती निकाला है यह इस वीडियो में आज step by step बताऊंगा कि इसमें क्या क्या चाहिए इस फ़र्म को भरने के लिए इस आवेदन को भरने के लिए पोस्ट का नाम आर्पियफ कॉंस्टेवल ओनलाइन फ़र्म 2018 और इसमें टोटल वेकेंसी है 8,619 इसमें एप्लिकेशन फी कि एसी एस्ट के लिए है फिमेल्स इस सब के लिए अडाय सो रुपाई है तूप फिप्टी रुपीच लगेंगे सब के लिए और अदर्स में जैसे कि ओवीसी जेनरल्स वालों के लिए 500 रुपाई है तो और इस फ्रॉंप को अउनलाइन भर सकते हैं इसका ओनलाइन डेट है 162018 से कर सकते सुबह 10 बज़े से आप कर सकते हैं और इसका लाज़ डेट है 362 अठार तक है साम 4 बज़े तक है इवनिंग 4 बज़े तक आप कर सकते पैमेंट आप ऑनलाइन और ऑफलाइन तोनों तरह से कर सकते हैं ज़िक आपके पास epsilon करीड़ काड़ इंटनेड बेंक से सब्सक्तिक्न करना चाहते तो हैं अर्फलाइन से कर सकते हैं टो अप इड़ी रिलिज नहीं किया लेकिन घसर सब्सक्राइब। और इसमें qualification metric pass होना चाहिए जो metric pass किये हैं और इस form को भर सकते हैं और male और female दोनों इसमें apply कर सकते हैं दोनों के लिए वेगेंसी निकला हुआ है इसमें total 8619 है जिसमें से 4403 male के लिए यानि प्रूस के लिए है और female के लिए 4216 है और इसमें हम height के बात कर लेते हैं OVC के लिए OVC के लिए इसमें height 165 165 cm आपका लंबाई होना चाहिए और महलाएं के लिए 157 cm होना चाहिए OVC के लिए 157 cm महला के लिए होना चाहिए और 165 cm प्रूस के लिए होना चाहिए और इसमें chest प्रूस के लिए बिना फुलाएं आपका 80 cm होना चाहिए chest आपका चाहती 80 cm होना चाहिए और फुला के आप 85 cm तक होना चाहिए आपका chest और SCST के लिए 160 cm है प्रूस के लिए 160 cm SCST के लिए हायट होना चाहिए प्रूस चाहिए और महलाएं के लिए 152 cm होना चाहिए और SCST के लिए 76.2 cm से लेके 80.2 cm तक होना चाहिए और बिना फुलाएं 76.2 cm और फुला के आपका 80.2 cm होना चाहिए और दोड प्रूस के लिए 1600 मिटर है पांच मिनट 45 सेकेंड में आपको दोड़ना पड़ेगा 60.2 cm और महलाएं के लिए 800 मिटर है तीन मिनट 44 सेकेंड में दोड़ना पड़ेगा 800 मिटर और लंबी कुद है पुरूस के लिए 14 feet और उंची कुद है 4 feet और महला के लिए 9 feet लंबी कुद 3 feet उंची कुद और डोक्यूमेंट के बारे में हम डोक्यूमेंट में आपको मेट्रिक का मार्ट सिट्स लगेंगे और फोटो लगेंगे हम जो अगला वीडियो बनाएंगे उसमें इस आवदर को कैसे भरना है किस तरह से भरना है उसका detail हम बनाएंगे उसके बारे हम बताएंगे अगला वीडियो में उसमें document वगेरा के बारे में पूरा details से हम बताएंगे धन्यवाद, thank you